कौन थे मंगल धिलो? 80s और 90s में निभाया कई अहम किरदार एक्टर मंगल धिलो का निधन 11 जून को हुआ मंगल धिलो ने कई सारी फिल्मों में काम किया है उनके निधन की जानकारी उनके करीबियों ने दी है हिंदी सिनेमा और पंजावी फिल्मों में काम करने वाले एक्टर मंगल धिल्लो का नीधन हो गया है खबरों के मताबिक पिछले कुछ सालों से एक्टर मंगल धिल्लो कैंसर की बीमारी से जूज रहे थे उनका पंजाब के लोध्याना शहर से एक अस्पताल में इलाज चल लहा था लेकिन ग्यारज उनको उनके निधन की खबर सामने आई है रवी वार की सुबह एक्टर ने अंतिम सांस ली और उनके निधन की खबर एक्टर यश्वार शर्मा ने दी है चले आपको बताते हैं मंगल धिलो से जूरी कुछ बाते हैं जो आपको जाननी चाहिए पंजाबी एक्टर मंगल धिलो का जनम 18 जो 1924 को पंजाब में हुआ था मंगल धिलो एक पंजाबी परिवार से बिलूंग करते थे और उन्होंने अपने करियर की शुरुआत पंजाबी फिल्मों से किया था उन्होंने पंजाबी युनुवर्सिटी से अपना गरेजर्शन किया था और एक्टिंग में डिपलोमा भी साल 1980 में लिया था मंगल धिलो एक एक्टर होने के सांसात लेखक और निदेशक भी थे उन्होंने दिल्ली और चंडिगर के रंग मंचपर भी काम किया और बाद में टीबी सीरियर और फिल्मों के जरिये लोगों के दिलों में जगह बनाई मंगल धिलो ने अर्चना पूरण सिंग, रेखा, अमिता, बच्चन, सनी, देवल जैसे बरे सिस्तारों के साथ काम किया है आपकी जानकार के लिए बता दे मंगल धिलो भले ही शुरुआत पंजावी फिल्मों से की थी लेकिन बोली बुड में उनकी खास पहचान बनी मंगल धिलो ने बोली बुड में खून भरी मांग, जखमी औरत, दयावान, भरष्टा चार, अकेला, जिन्दगी एक जुआ, दलाल और साही बान जैसे फिल्मों में काम किया जिसमें कई सारे फिल्म में सूपर हिट हुई, मंगल धिलो साल 1994 में रीटूर धिलो से शादी की थी मंगल धिलो इस बीमारी से पिछले कुछ सालों से जूज रहे थे तो दोस्तों ये जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरू बताएं और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करें साथ में घंटी का भी आइकन दबा दे ताकि सबसे पहले ऐसे वीडियो देख सको तो मैं मिलता हूँ आप से नेश्ट वीडियो में जब तक लिए बाई बाई